अभी आज हम flatten brush का यूज़ करेंगे। तो flatten brush जैसा कि नाम है, ये हमारे मॉडल को फ्लैट करेगा, बिल्कुल प्लेन कर देगा। तो बी फॉर ब्रश प्रेस करेंगे बी बटन को और एफ बटन प्रेस करेंगे कीबोर्ड से, तो आप देखोगे यहाँ पर फ्लैटन का टूल आ रहा है। इसका कोड है ए। अगर आप ए प्रेस कर देते हैं तो ये ब्रश आपका लोड हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा। तो अब हमें इस पर काम करना है, तो हम इस पर काम करते हैं। तो यहाँ पर साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। अगर हम इस पर चलाते हैं तो देखो ये हमारी मेज़ को एकदम फ्लैट करेगा। आप कई बार इसको चलाते हैं ऐसा ऐसा करके, ये देखिए एकदम फ्लैट कर रहा है आपकी मेज़ को। आप थोड़ी सी वैल्यू बढ़ा सकते हैं जी इंटेंसिटी से, अगर आप फुल कर सकते हैं तो इस ब्रश के फ्लैट करने की जो पावर है वो बढ़ जाएगी। तो ये देखिए एक बार में ही इतना फ्लैट कर रहा है, आप यहाँ पर चला सकते हैं ये इस टाइप से। अगर आपने इंटेंसिटी को थोड़ा सा कम कर रखा है तो ये थोड़ा सा कम चलाएगा, कम फ्लैट करेगा। देखिए वैल्यू बहुत कम होने की वजह से फ्लैट लगभग नहीं कर रहा है अभी। ये देखिए, तो जिस एरिया में आपको फ्लैट कराना है आप उतने एरिया में ब्रश को चला सकते हैं। सिमेट्री ऑन करते हैं, एक्स प्रेस करते हैं, देखिए दोनों साइड में आ गया। अब हम दोनों साइड में यहाँ पर ब्रश को फ्लैट करा सकते हैं इस तरह से। तो ये फ्लैट हो गया। यहाँ ब्रश का साइज़ भी एस प्रेस करेंगे, थोड़ा सा साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं एस फॉर, या फिर आप साइज़ यहाँ से भी कर सकते हैं। तो flatten brush का साइज़ हमारा छोटा हो चुका है, साइज़ थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। यहाँ पर आपको ये फ्लैट कराना, इसके अंदर भी एरिया में आपको कुछ फ्लैट कराना। देखिए अब फ्लैट हो नहीं रहा है क्योंकि वो ऑलरेडी फ्लैट है एरिया, इसलिए फ्लैट नहीं हो रहा। ये किस एरिया को कहाँ पर काम करेगा, जहाँ पर कर्व होगा, यहाँ पर कर्व है तो वहाँ काम करेगा, ये कर्व है यहाँ पर काम करेगा। साइज़ थोड़ा सा बड़ा और इस तरह से। अब ऑलरेडी ये फ्लैट हो चुका है, इसके अंदर अगर हम फ्लैट कराएंगे ब्रश को छोटा करके तो वो फ्लैट नहीं करेगा। हम यहाँ पर इसको हिस्ट्री को ज़ीरो कर देते हैं, फिर से स्टार्ट करते हैं। पर इस बारी हम ट्रांसफॉर्म में जा कर के रेडियल सिमेट्री को ऑन करते हैं, वाई में आ, या एक्स में जो भी एंगल है। तो आप देखोगे यहाँ पर कई सारे ब्रश के स्ट्रोक एक्टिवेट हो गए रेडियल फॉर्म में। अब ऐसे में आप क्या कर सकते हो कि फ्लैट जब आपको कराएं कराना होगा तो ये देखिए उस एरिया में एक साथ कई सारे स्ट्रोक को ये फ्लैट कराएगा। तो सिमेट्री आपको पता ही होगा, आप वीडियो देख सकते हो इसका। ये यहाँ पर थोड़ा सा इंटेंसिटी हमने बढ़ाई है, अभी हम फ्लैट कराते हैं दोबारा से। तो देखिए ये इतना एरिया फ्लैट कर रहा है और बहुत ही पावर के साथ में, क्योंकि हमने इंटेंसिटी को फुल कर रखा है। अब देखो जब आप फ्लैट ब्रश इस तरह से चला रहे होगे तो होगा क्या, यहाँ पर हार्डनेस आ रही है। तो कभी भी शिफ्ट ब्रश, शिफ्ट बटन को प्रेस करना है और फिर से आप ब्रशिंग करोगे तो ये देखो स्मूथ कर रहा है उस एरिया को। ये थोड़ा सा बड़ा, ये ये तो ब्रश का स्ट्रोक आप किस तरह से लेके जा रहे हैं ये डिपेंड करेगा। यहाँ से आपको ये मॉडल लोड कर लेना है, डबल क्लिक करते हैं।
और ये मॉडल हमारे पास में आ चुका है। ये देखिए थोड़ा सा रफ है, यहाँ पर फ्लैट चलाते हैं तो देखिए ये कितनी तेज़ी से फ्लैट कर रहा है इसको। ऐसा इसलिए कर रहा है क्योंकि इसमें डिवीज़न कम है। इसकी डिवीज़न अगर हमें बढ़ानी है, कंट्रोल डी प्रेस करेंगे और एक बार जितनी बार भी आप कंट्रोल डी प्रेस करते हो इसकी डिवीज़न बढ़ती है। अभी इसमें फ्लैट ब्रश चलाते हैं तो देखिए कितना स्मूथली चल रहा है और कितनी अच्छे से ये फ्लैट कर रहा है इस चीज़ को। तो कोई भी ऐसी सरफेस जो कि कर्विक है फ्लैट करेगा, आप कितना कराना चाहते हो उसकी जी इंटेंसिटी से उसको कंट्रोल कर सकते हैं। आप छोटे-छोटे पॉइंट पे भी काम कर सकते हो, जैसे ये लिप्स है, हम ब्रश का साइज़ छोटा करते हैं, ये लिप्स के कॉर्नर पे थोड़ी सी क्रीजिंग बन के आती है तो हम यहाँ पर इनको फ्लैट करा सकते हैं, ये इस टाइप से। ये नीचे बेस में भी ऐसा होगा, देखिए ये, और शिफ्ट के साथ में थोड़ा सा ये मर्ज करा देंगे शिफ्ट प्रेस करके, तो एरिया फ्लैट भी हो गया हमारा और मर्ज भी हो गया। यहाँ पर भी हम मर्ज करा सकते हैं शिफ्ट के साथ में, और ये लास्ट में आके क्रीज ख़त्म हो जाती, मर्ज हो जाती है ओरिजिनल में इसमें, तो शिफ्ट के साथ में यहाँ पर भी आप फ्लैट ब्रश का इफेक्ट ख़त्म कर सकते हैं। ये अगर आपने आल्ट बटन को प्रेस कर दिया तो ये फेस को, सॉरी, अगर आपने आल्ट बटन को प्रेस करके चलाया तो ये फ्लैट नहीं करेगा, ये क्या करेगा, ये ऐड करेगा। ये देखिए इमेज को ऐड कर रहा है ये ऊपर, ये देखिए, ये देखिए। अगर आपने आल्ट प्रेस नहीं किया है तो ये फ्लैट कर रहा है, और अगर आपने आल्ट प्रेस किया तो ये ऊपर मर्ज कर रहा है इस तरह से। तो हमने इसको थोड़ा सा एक तरह से फिलिंग का काम कर रहा है, तो हमने इसको दोनों तरह से यूज़ किया, आल्ट के साथ में या अपोजिट रिएक्शन करेगा। थोड़ा सा एरिया आपको फिल करना है, लाइक ये एरिया फिल करना है, तो आप यहाँ पर ऑल्ट के साथ में अगर इसको चलाते हैं तो ये इस एरिया को फिल कर रहा है, ये कितना स्मूथ फिल कर रहा है ये देखिए। और अगर आल्ट प्रेस नहीं किया है तो वो उस एरिया को फ्लैट करेगा। फ्लैट ब्रश को हमने आल्ट के साथ यूज़ किया है, शिफ्ट बटन के साथ प्रेस करके यूज़ कर लिया, और ट्रांसफॉर्मेशन में जाके सिमेट्री में देखा कि सिमेट्री को रेडियल में भी लगाया और लीनियर सिमेट्री में भी लगा के देखा। तो आप इसकी प्रैक्टिस करना। हम नेक्स्ट सेशन में नए ब्रश के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना प्लीज़।